अध्याय देरा जामिती रचनाएं जोमेंट्रिकल कंस्ट्रक्शन्स परिचे इंटोड़क्शन जामिती रचना करने से ताथ पर परकार और रूलर की सहायता से माप कर जामिती आकरितियां बनाना है जामिती रचना के द्वारा हम जामिती की कई अधारनाओं सम्मंधों वा उपत्तियों को अनुभो कर सकते हैं और उनके बारे में सोच सकते हैं हम उन अधारनाओं का उप्योग कर ऐसी जामिती रचनाओं करेंगे जो हमने पढ़ी हैं रचित करने के साथ साथ कुछ रचनाओं का विश्टेशन भी करेंगे जिससे हम यह समझ सकेंगे यह रचनाओं किस तरह की जाती हैं और क्यों इस बात को समझने के लिए हम दिये गए सवालों के अनुसार रशनाओं को बनाते समय उनके बारे में सोचेंगे और शर्चा करेंगे गणित में तर्क प्रमार्ण यानि प्रूफ आदी को ध्यान में रखकर सवाल हल किये जाते हैं सवाल हल करना और यह देखना कि क्या कोई सवाल एक से ज्यादा तरीके से हल किया जा सकता है कौन सा तरीका ज्यादा उप्युक्त और आसान है ऐसी बातें सोचना महतुपूर्ण है यह सवाल करना वह सोचना हमारी तर्किक और सिजनात्मक शमता का विकास करता है आईए कुछ जहमिती रशनाय करते हैं अभी तक आपने इसकेल और चांदे की सहायता से निश्यत माव के रेखाखंड और कौन बनाए है इस अध्याय में हम परकार और रूलर का उप्योग करते हुए रशना करेंगे रूलर का रशना में उप्योग हम जानते हैं कि किनी दो बिंदों A और B दोनों से गुजरने वाली सिर्फ एक सरल रेखाखंड खीची जा सकती है यह अभी गरीत है हम रूलर का उप्योग करके रेखा A B, रेखाखंड A B या किरंड A B बना सकते हैं परकार का रशना करने में उप्योग वृत की परिभाशा से हम जानते हैं कि एक निश्यत बिंदो और त्रिज्या से किवल एक वृत बनाया जा सकता है यहां हम परकार का उप्योग वृत या चाप बनाने के लिए करेंगे